हे गाईज कैसे हैं आप लोग तो गाईज आज की वीडियो बिल्कुल यूनिक होने वाली है कुछ वीवर्स के लिए क्योंकि आज हम मुवीज की नहीं बलकि कॉमिक्स के वर्ल्ड के दो बींग्स के बीचे कमपैरिजन देखने वाले हैं तो गाईज मेरा नाम है दीपक और आज की इस वीडियो में मैं कमपैरिजन करने वाला हूँ क्रिप्टो नाइट के हस्बेंट सूपरमेन और डी सी के सोर्सर सूपरीम डॉक्टर फेट के बीच वेलियर कमपैरिजन करते वक्त इनका ओरीजन बता कर मापका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि सूपरमेन के ओरीजन का तो सभी को पता ही है कि अपने प्लैनेट क्रिप्टोन के डिस्ट्रोई होने के टाइम पर उसके माता पिता ने उसे एक पोड में डाल कर येलो सन वाले सोलर सिस्टम के एक प्लैनेट अर्थ पर भेज दिया था जहां वो मिला एक फार्मर्स की फैमिली को और सूपरमेन के अच्छे बिहेवियर और एक काइन बिंग होने के पीछे रीजन भी यही लोग थे क्योंकि इन्होंने क्लार्क केंट एक एक सूपरमेन की परवरिश है ऐसी की वेट मैंने मना करके भी सूपरमेन का ओरिजन बताई दिया अब या डोक्टर फेट की ओरिजन स्टोरी थोड़ी कॉम्पलेक्स है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप आगे बढ़ने से पहले डोक्टर फेट के ओरिजन पर बनाई मेरी वीडियो जाकर देख कर आए आई बटन पर क्लिक करो या डिस्क्रिप्शन में मुझूद फर्स लिंक पर आप उस वीडियो में पहुँच जाओगे और उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वापस इस वीडियो की लिंक मिल जाएगी लेक्ट सी अगर ये डिके वीडियो यूनिवर्स का आईडिया काम करता है या नहीं तो जल्दी करो यार जाओ देख कर आओ देखाए तो अब आपको पता है डोक्टर फेट की पावर्स के बारे में भी तो अब मैं बता देता हूँ कि सूपरमेन और डोक्टर फेट में कोन ज़्यादा पावर्फुल है मैं पहले ही बता दूँ कि यहां मैं बेस फोर्म वाले सूपरमेन को ही कंसिडर कर रहा हूँ ना कि सूपरमेन ट्राइम या फिर कोस्मिक आर्मर सूपरमेन को क्योंकि वो दोनों हद से ज़्यादा पावर्फुल है और यहां उनके साथ दूपर फेट को कंपेर करना आम जिन्दगी और मेंटोस जिन्दगी को कंपेर करने के बराबर है सबसे पहली बात तो यह कि सूपरमेन मैजिक के अगेस्ट काफी वीक है आप यह मान सकते हो कि क्रिप्टो नाइट के बाद मैजिक ही सूपरमेन की वीकनेस है और वहीं दूसरी और डोक्टर फेट की तो बेसिक पावर्जी मैजिक पर बेस्ट है अभी भी कह रहा हूँ अगर डोक्टर फेट की ओरीजन वाली वीडियो नहीं देखी तो अब जाकर देखाओ अपनी बेसिक पावर्जी मैजिक पर बेस्ट होने की विज़े से स्टार्टिंग में ही डोक्टर फेट को सूपर मैन के ऊपर एडवांटेज मिल जाएगा इसके बाद अब देख लेते हैं एक कमपैरेटिव एनलिसस तो यहां मैं इंडिरेक्ट वे में इनकी पावर्ज का एनलिसस आपके सामने प्रेजेंट करूँगा आप समझ जाओगे कि कौन जादा पावफुल है डोक्टर फेट डीसी के वन ओफ दा मोस्ट पावफुल बिंग्स यानि कि स्पेक्टर के साथ बैटल में बराबरी कर चुका है जस्ट कंसीडर कि अगर स्पेक्टर की पावर है 20 तो डोक्टर फेट की पावर्स भी हम 18 मान सकते हैं क्योंकि उसने सिर्फ स्पेक्टर की बराबरी की थी बट एक्चुली स्पेक्टर डोक्टर फेट से जादा पावफुल है और वहीं दूसरी और सूपरमैन अपनी बेसिक फोर्म में स्पेक्टर के अगेंस्ट जब लड़ा था तब वो उसे कोई नुकसान नहीं पोचा पाया था जिसे ये चीज़ क्लियर हो गई थी कि सूपरमैन स्पेक्टर से काफी वीग था जस्ट से कि अगर स्पेक्टर 20 पर है तो सूपरमैन अपनी बेसिक फोर्म में ओल्मोस्ट 10 पर है इस कमपैरिजन के अकोडिंग सूपरमैन डोक्टर फेट से पीछे ही है ये बात तो एक अंदा भी बता सकता है क्योंकि याड वीडियो में ओडियो भी तो है अच्छा अगले पॉइंट पर बटने से पहले मैं बता दूँ कि ना तो मैं सूपरमैन का हेटर हूँ और ना ही डोक्टर फेट का भक्त मैं बस फैक्चुल बाते ही आपको बता रहा हूँ तो लास्ट पॉइंट आता है स्पेस में बैटल को लेकर ये पॉइंट यहाँ इंक्लूड करना इसलिए जरूरी है क्योंकि डोक्टर फेट को अपनी पावर्स किसी सन से नहीं मिलती वही सूपरमैन की पावर्स का सोर्स ही है येलो सन तो अगर इनके बीच बैटल किसी येलो सन के सोलर सिस्टम के अलावा कहीं होती है तो सूपरमैन का जीतना तो दूर बलकि उसे डॉक्टर फेट की हेल्प लगेगी वापस अर्थ पर आने के लिए क्योंकि नो येलो सन मीन्स नो सूपर पावर्स फॉर सूपर मैन तो गईज इस पैटल का क्लेरली विनर है डॉक्टर फेट कई लोगों को विश्वास नहीं हो रहा होगा और वो सोच रहे होंगे कि सूपर मैन इतना वीक थोड़ी है तो गयर मैं बता दूं कि सूपर मैन वीक नहीं है बस डॉक्टर फेट बहुत ज़्यादा पावफुल है और भाई अगर वो ओरीजन वीडियो देख ली है तो तुम मेरी बात से वैसे ही एगरी हो जाओगे और रहा सवाल डॉक्टर फेट अगेंस सूपर मैन प्राइम या कोस्मे कार्मर सूपर मैन का तो उस बैटल में डॉक्टर फेट सूपर मैन के सामने नहीं टिक पाएगा बट वेट क्या आप सूपर मैन प्राइम या कोस्मे कार्मर सूपर मैन के बारे में जानते हो लेट मी नो इन दा कमेंट्स और इसके अलावा अगर आपके पास भी है इस वीडियो से रिलेटिड कुछ इंटरस्टिंग फैक्ट्स या कोई डिफरेंट परस्पेक्टिव तो उसे मेरे साथ नीचे कमेंट्स में ज़रूर शेयर करना और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना इस वीडियो का लाइक टारगेट रखते हैं 500 लाइक का मुझे उम्मीद है आप लोग ये लाइक टारगेट चल्दी कम्प्रीट कर डालोगे तो ये चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और पूरा ने हो तो तुम क्या करोगे बे एक काम करो तुम अनसब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन ओन कर लो ताकि नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आ जाय करे ऐसे ही और भी कम्पैरिजन देखने के लिए उपर वाली और कुछ इंटरस्टिंग देखने के लिए नीचे वाली वीडियो पर क्लिक करो तो गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में अनल देंट ब्यचेशन गट यह चाहन?